हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आज यहाँ पे आपको दिख रहा है क्या है? आज है यहाँ पे sweet corn. Sweet corn से हम बहुत सारी चीज़ें बना सकते हैं, लेकिन आज एक क्विक से बनने वाला Healthy salad बनाएंगे। तो फ्रेंड्स, इसके लिए यहाँ पे हमने लिया है sweet corn. Sweet corn के साथ हमारे पास है onion, एक मीडियम साइज onion को चॉप कर लिया है। यहाँ पे है bell peppers. अभी bell peppers बहुत ही अच्छे आ रहे हैं विंटर में, और मुझे तो इनका कलर ही इतना टेम्पटिंग लगता है ना, आप देख सकते हो रेड, येलो, नीचे ग्रीन भी है। तो ये सब का ना कलर एक तो अच्छा होता है, उसके साथ साथ उसमें अपना न्यूट्रिशन वैल्यू भी रहता है अलग से। तो इसीलिए हमें, हमें इस, जितना हो सके हमारे डाइट में कोशिश करनी चाहिए कि इसको हम इंक्लूड करें। इसीलिए मैं इसके सलाद बनाने जा रही हूँ। और यहाँ पे है एक छोटा टमाटर चॉप किया हुआ। इसके साथ साथ यहाँ पे ड्रेसिंग है। ड्रेसिंग में मैंने लिया है एक लेमन का जूस, उसके साथ साथ मैंने थोड़ा सा इसमें सॉल्ट ऐड किया है। और इसके साथ साथ अब इसमें मैं ऐड करूँगी ये ब्लैक पेपर। आप अपने स्वाद के अनुसार सॉल्ट और ब्लैक पेपर ले सकते हैं और इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो बस ये इसका ड्रेसिंग भी रेडी हो गया। आप चाहे तो इसके बदले विनेगर भी ले सकते हैं, आप चाहे तो एप्पल सिडार विनेगर भी यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। सो सलाद को बनाने के लिए और कुछ नहीं, थोड़ी सी चॉपिंग, थोड़े से आइडियाज़ और एक टेस्टी ड्रेसिंग, बस। तो ये टेस्टी सलाद आपका रेडी हो जाएगा। तो चलिए अब इनको असेंबल करेंगे। ये मैंने एक छोटा कप, मतलब कि हाफ कप sweet corn लिया है और उनको बॉईल कर लिया है नमक ऐड करके। तो ये मेरे sweet corn एकदम रेडी है। आप देख रहे हो बहुत ही टेम्पटिंग वैसे ही लग रहे हैं और अब इसमें ये सब चीज़ें डलेगी तो, तो ये सलाद का टेस्ट ही कुछ अलग होगा फ्रेंड्स। सबसे पहले onion ऐड कर लिया, इसके बाद इसमें ऐड करेंगे ये हमारे कलरफुल bell peppers. आप देख रहे हो कि ये जिसको पसंद नहीं होगा उसको भी ऑटोमेटिकली खाने का मन कर जाएगा, इतना टेम्पटिंग ये कलर लग रहा है ना। मुझे तो इतना वेट नहीं हो रहा है कि मैं बस कब बने और कब इसको खाना शुरू करूं। और लास्ट में है टोमेटोज़। वैसे टोमेटोज़ आप नहीं डालना चाहे तो भी चल सकता है, और इसके साथ साथ आप चाहे तो इसमें थोड़े से राजमा जो है बॉईल करके उसको भी ऐड कर सकते हैं, तो ये आपका mexicansalad हो जाएगा। इसमें आप चाहो तो चिली फ्लेक्स और ओरिगानो भी डाल सकते हो, तो इसको एक नया फ्लेवर मिल जाएगा। तो बस वही जैसे मैंने कहा, आप वेरिएशन अपने हिसाब से कर सकते हैं।
बट मेरा ये बहुत सिंपल, टेस्टी और Healthy salad है। अब इसमें लास्ट में अब मेरे को ये सर्व करना है, तो मैं इसमें ऐड करूँगी ये जो मेरा ड्रेसिंग है, lemon juice and black pepper and salt. Sweet corn वैसे भी बहुत मज़ा आता है खाने में, और उसमें भी अगर इसमें ऐसा chatpata अगर टेस्ट हो लेमन का और ऐसा, तो ये और भी टेस्टी हो जाएगा। अब इसको हम ऐसे ही टॉस कर लेंगे। और फ्रेंड्स, अगर आपके बच्चे ये खाते नहीं हैं तो उसके लिए भी एक आइडिया मैं आपको देना चाहूँगी। इसमें थोड़ा सा चीज़ ग्रेट करके डाल दीजिए या फिर इसमें थोड़ा सा बटर डाल दीजिए, तो I am sure उनको भी ये बहुत पसंद आएगा और वो ये बहुत चाव से, बहुत प्यार से खाएंगे। बट मेरा तो ये Healthy salad है, तो मैं इसमें ना चीज़ डालूंगी ना बटर डालूंगी। और फ्रेंड्स, मेरा बेटा तो वैसे ही sweet corn बहुत ज़्यादा अच्छे से, बहुत उसको पसंद है, तो वो किसी भी फॉर्म में sweet corn खा लेता है। तो इसके साथ साथ आज मैंने इसमें bell peppers और tomato डाल के उसमें वेजिटेबल्स ऐड करके इसका न्यूट्रिशन वैल्यू और बढ़ा दिया है। तो फ्रेंड्स, आप भी ये saladrecipes ज़रूर ट्राई करिए और मुझे बताइए आपको ये मेरी saladrecipes कैसी लगी। और हाँ, मेरे यूट्यूब चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर ऐसी चटपटी और quickrecipes के साथ हम जल्दी मिलेंगे। Till then, happy cooking, bye bye, please take care of yourself.